Hi friends, this is Bibu Dutta from sahootechnoguide. आज का ये वीडियो में मैं आपके लिए लेके आया हूँ noise ब्रांड का colorfit NAV smart watch का अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू। अगर आप ये वीडियो हमारे चैनल में पहली बार देख रहे हैं तो नीचे आपको एक सब्सक्राइब बटन मिलेगा, वहाँ पे क्लिक करके आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और बाजू में आपको एक बेल आइकन मिलेगा, वहाँ पे क्लिक करते हैं तो हमारे चैनल का लेटेस्ट अपडेट आपको मिल जाएगा। So friend let get started. तो ये noise ब्रांड का colorfit NAV जो स्मार्ट वॉच है, इसमें हर एक फीचर्स आपको मिल जाता है जो कि एक स्मार्ट वॉच में रहता है। और इसका जो प्लस पॉइंट या खासियत है, इसका बिल्ट इन जीपीएस। तो इसमें बिल्ट इन जीपीएस है, इसीलिए आपका हर एक एक्टिविटी काफ़ी एक्यूरेसी हो जाता है। इसमें अच्छा क्वालिटी का बैंड दिया गया है, अगर आप ज़्यादा टाइम तक इसको पहन के हाथ में रखते हैं तो भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आता है। और इसमें काफ़ी सारे वॉच फेसेस मिलता है आपको, आप कस्टमाइज भी कर सकते हैं। अगर आपका फ़ोटो खुद आप वॉच का फेस पे रखना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। तो ये जो प्रोडक्ट है ये आपको साढ़े चार हज़ार के आसपास अमेजन डॉट इन में मिल जाता है। तो नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं उसका लिंक दिया हूँ, वहाँ से जाके आप चेक कर सकते हैं। तो चलिए करते हैं उसका अनबॉक्सिंग। तो ये हमारा noise colorfit NAV का बॉक्स पैक है, इसको हम ओपन कर देते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं colorfit NAV लिखा गया है, जीपीएस स्मार्ट वॉच लिखा गया है और बैक साइड में उसका कुछ डिटेल्स लिखा गया है, जैसे कि जीपीएस स्पेस, एक्टिविटी ट्रैकिंग है और यहाँ पे सिक्स एक्सिस एक्सेलेरोमीटर लिखा गया है, cloud based watch face, four days battery backup और यहाँ पे 1.4 इंच का कलर टच स्क्रीन आपको मिलता है। और यहाँ पे I P six eight water proof आपको मिलता है, ब्लूटूथ वर्जन जो है 4.2 मिलता है आपको एंड ये एंड्रॉयड एंड आईओएस में सपोर्ट करता है और ये आपको वन ईयर गारंटी के साथ मिलता है। तो यहाँ पे हम इसको ओपन कर देते हैं। तो जैसे ही आप इसको ओपन करते हैं तो यहाँ पे उसका स्ट्रैप आपको मिलता है, जैसे कि ये हम ग्रीन कलर में लिए हैं तो यहाँ पे ब्लैक कलर भी अवेलेबल रहता है। एंड यहाँ पे ये वॉच यहाँ पे दिया गया है और इसके नीचे आपको एक यूजर मैनुअल मिलता है और यहाँ पे उसका चार्जर मिलता है जो कि ये वॉच को चार्ज करने के लिए, और ये मैग्नेटिक चार्जर है। तो यहाँ पे जो स्ट्रैप दिया गया है ये काफी अच्छा क्वालिटी का है और सिलिकॉन में बना है, तो काफी स्मूथ भी है। तो यहाँ पे ये कवर को पील कर देते हैं। तो ये वॉच देखने के लिए कुछ ऐसा है और बैक साइड यहाँ पे आप देख सकते हैं एंड ये यूनिसेक्स है, मीन्स आप जेंट्स या लेडीज कोई भी इसको पहन सकते हैं। तो यहाँ पे इस साइड में उसका दो फिजिकल बटन दिया गया है। तो जैसे ही बटन प्रेस हुआ तो वाइब्रेशन हुआ, उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं डिस्प्ले में कुछ आ गया, डाउनलोड noise फिट ऐप। उसके बाद हम साइड वाइज इसको स्क्रॉल कर सकते हैं, जैसे यहाँ पे डिवाइस का डिटेल्स वगैरह दिया गया है।
और यहाँ पे एक क्यूआर कोड दिया गया है। तो यहाँ पे मोबाइल फ़ोन में या एप्लीकेशन में इंस्टॉल कर दिया। तो यहाँ पे आपको परमिशन देना पड़ता है, उसे अलाउ कर देते हैं। तो आप डिटेल्स रजिस्टर करने के बाद यहाँ पे दो आपको शो करेगा, जैसे कि यहाँ पे noise फिट फ्यूजन एंड यहाँ पे colorfit NAV. तो यहाँ पे हम क्लिक करते हैं, यहाँ पे एग्री। तो उसके बाद आपको colorfit NAV यहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ पे हम क्यूआर कोड को स्कैन कर लेते हैं। जैसे हमारा वॉच में यहाँ पे क्यूआर कोड दिखा रहा है तो हम यहाँ पे स्कैन कर लेते हैं। तो ये रीड कर लिया अभी यहाँ पे। तो यहाँ पे भी मैसेज आ गया पेयरिंग सक्सेसफुली, यहाँ पे डन। तो ये उसका होम पेज है और यहाँ पे वॉच अपडेट हो रहा है, जैसे कि आप ये एप्लीकेशन थ्रू में ये वॉच को अपडेट कर सकते हैं। वॉच फेस कुछ ऐसे आता है, अगर आप नीचे से ऊपर तक ऐसे स्क्रॉल करते हैं तो पहले आपको सेटिंग मिल जाता है और यहाँ पे बैटरी का परसेंटेज जो है वो शो कर रहा है और यहाँ पे ब्राइटनेस आप बढ़ा सकते हैं और यहाँ पे एयरप्लेन मोड कर सकते हैं, यहाँ पे वाइब्रेशन कंट्रोल कर सकते हैं और यहाँ से डू नॉट डिस्टर्ब भी एक्टिव कर सकते हैं। तो सेटिंग में जाते हैं तो यहाँ पे आपको एसेसिबिलिटी मिल जाता है जो कि काफ़ी अच्छा है। आप टेक्स्ट का साइज कम ज़्यादा कर सकते हैं और यहाँ पे आपको जीपीएस ट्रैकिंग भी एनेबल डिसेबल कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे ब्राइटनेस आता है। ब्राइटनेस जैसे मैं यहाँ पे आपको शो करके दिखाया, कम ज़्यादा भी आप कर सकते हैं। यहाँ पे आपको डिवाइस इन्फो मिल जाता है और यहाँ पे ओरिएंटेशन आता है। मीन्स आपको अगर ये वॉच को उल्टा करना है तो भी आप कर सकते हैं। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे ये उस तरफ चेंज हो गया, उल्टा हो गया, तो यहाँ पे ये सीधा हो गया। तो उसके बाद ये वाइब्रेशन है, वाइब्रेशन को भी आप कंट्रोल कर सकते हैं, कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे फुल कर दिया। तो नेक्स्ट यहाँ पे वेकअप सेटिंग है, जैसे lift to wake up means अगर आप वॉच को ऐसे लगाए हैं और फेस की तरफ करते हैं तो उसका स्क्रीन जो है ऑन हो जाता है। तो यहाँ पे एक ऑप्शन दिया गया है आपका फ़ोन को ढूंढने के लिए, जैसे कि यहाँ पे अगर आप क्लिक करते हैं तो फ़ोन में एक बीप साउंड आता है, तो आपका फ़ोन कहाँ पे है वो पता चल जाता है। तो ऊपर से नीचे तक अगर आप स्क्रॉल करते हैं तो यहाँ पे नोटिफिकेशन शो करता है। तो अगर आपका फ़ोन में कोई भी नोटिफिकेशन आया है तो यहाँ पे ये शो कर देता है। राइट से लेफ्ट लेते हैं तो यहाँ पे एक्टिविटी शो करता है। नेक्स्ट यहाँ पे अलार्म है तो इसको भी आप सेट कर सकते हैं। तो नेक्स्ट यहाँ पे ब्रीथ है, इसको भी आप स्टार्ट कर सकते हैं। और यहाँ पे हार्ट रेट मॉनिटर है। नेक्स्ट यहाँ पे म्यूजिक है, जो कि आप आपका फोन का म्यूजिक को कंट्रोल कर सकते हैं। यहाँ पे रिमाइंडर है, यहाँ पे स्लीप है, जैसे कि अगर आप ये वॉच पहन के सोते हैं तो ये आपका स्लीप को भी ट्रैक करता है, कितना घंटा आप सोते हैं या डीप स्लीप आपका कितना है। यहाँ पे स्टॉप वॉच है, टाइमर है, वेदर है और यहाँ पे वर्कआउट है। वर्कआउट में आपको काफ़ी सारे वर्कआउट मिल जाता है, जैसे कि यहाँ पे वॉकिंग है, रनिंग है, आउटडोर साइकिलिंग है, इंडोर साइकिलिंग है, इंडोर वॉकिंग है, इंडोर रनिंग है, योगा है और यहाँ पे स्ट्रेंथ ट्रेनिंग है और यहाँ पे बैडमिंटन है, डांस है, फिर से वॉकिंग आ गया। मीन्स इतना वर्कआउट यहाँ पे आपको मिल जाता है। तो यहाँ पे आपको वॉच का काफ़ी सारे फेस मिल जाता है, जैसे कि यहाँ पे अगर लॉन्ग प्रेस करके आप रखते हैं तो यहाँ से इसका फेस चेंज कर सकते हैं। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे काफ़ी सारे फेस है, तो आप कोई भी एक को सेट कर सकते हैं, जो भी आपको अच्छा लगा वो यहाँ पे सेट कर सकते हैं। या आपको अगर कस्टमाइज फेस चाहिए, जैसे मैं आपको बता रहा था, अगर आपका फोटो वगैरह यहाँ पे सेट करना है तो भी आप कर सकते हैं। ये फेस लाने के बाद यहाँ पे अगर क्लिक कर देते हैं तो ये फेस यहाँ पे सेट हो जाता है। तो जैसे ही आप एप्लीकेशन के अंदर जाते हैं तो यहाँ पे आप सिंक्रोनाइज करने के बाद आपका यहाँ पे एक्टिविटी सब अपडेट हो जाता है। उसके बाद यहाँ पे हम सेटिंग में जाते हैं। सेटिंग में यहाँ पे ऑटो सिंक्रोनाइज आप कर सकते हैं और नीचे गूगल फिट का दिया गया है। अगर गूगल फिट आप, आप इंस्टॉल किए हैं आपका फ़ोन में या आप गूगल फिट का एप्लीकेशन यूज़ कर रहे हैं तो यहाँ पे इसको भी सिंक्रोनाइज कर सकते हैं और ये वॉच को ऑन पेयर कर सकते हैं। और यहाँ पे डिवाइस का यूनिट को आप सेट कर सकते हैं। यहाँ पे हार्ट रेट मॉनिटर है, मीन्स जो जो यहाँ पे फीचर्स दिया गया है उसको आप मैनुअली एक एक बार चेक कर सकते हैं या ऑटो में सेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे एक अच्छा फीचर्स है हैंड वॉश रिमाइंडर, जैसे कि आज के टाइम में आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। जैसे कि यहाँ पे अगर आप सेट करते हैं, जो भी टाइम सेट करेंगे वो टाइम में आपको रिमाइंड देगा आपका हैंड वॉश करने के लिए। यहाँ पे नोटिफिकेशन है, आपका फ़ोन का नोटिफिकेशन आपको ये स्मार्ट वॉच में शो करेगा। तो नेक्स्ट यहाँ पे वॉच फेस है जो कि मैं आपको बताया था। तो यहाँ पे आप कस्टमाइज सेट कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ से कोई भी फोटो खींच के आप यहाँ पे वॉलपेपर बना सकते हैं या आपका एग्जिस्टिंग कोई भी फोटो है तो उसको भी आप सेट कर सकते हैं। तो ये फोटो को मैं कस्टमाइज करके आपको दिखाता हूँ। जैसे कि यहाँ पे नेक्स्ट, यहाँ पे नेक्स्ट और यहाँ पे सेव कर देता हूँ। तो ये थोड़ा टाइम लेता है अपडेट होने के लिए, उसके बाद आपका यहाँ पे वॉलपेपर के हिसाब से आ जाएगा। तो ये यहाँ पे हंड्रेड परसेंट हो गया। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ये फोटो यहाँ पे आ गया। जैसे ही आप ऑन करेंगे आपका फोटो यहाँ पे शो कर लेगा। तो ये वॉच को अगर आप पहनते हैं तो ये हाथ में कुछ ऐसे लगता है, जैसे आप देख सकते हैं मेरा हाथ में मैं इसको पहना हूँ। तो जैसे मैं आपको बताया था, अगर स्क्रीन आप देख सकते हैं ये ऑफ है, ऐसे ही मूव करते हैं तो स्क्रीन ऑन हो जाता है। यहाँ पे देख सकते हैं स्क्रीन ऑफ हो गया, जैसे ही मूव करेंगे तो स्क्रीन ऑन हो जाता है। तो इंडोर में इसका डिस्प्ले कुछ देखने के लिए ऐसे मिलता है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं इसका डिस्प्ले यहाँ तक है, ये एक स्क्वायर में इसका डिस्प्ले है, जबकि इसका ग्लास यहाँ तक है कर्व में, बट यहाँ पे जो डिस्प्ले है ये यहाँ पे है स्क्वायर टाइप का। तो यहाँ पे हम हार्ट रेट इसका मेजर करते हैं, तो यहाँ पे 76 बीपीएम शो कर रहा है हार्ट रेट। अगर हम फोन में यहाँ पे सिंक कर देते हैं तो यहाँ पे भी वो शो कर देता है। तो अभी हमारा मोबाइल फोन में ये गाना चल रहा है, तो यहाँ पे मैं हम म्यूजिक में जाते हैं।
तो म्यूजिक में जाते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सेम गाना यहाँ पे भी शो कर रहा है। तो यहाँ से आप पॉज एंड प्ले कर सकते हैं, जैसे ये अभी पॉज हो गया तो यहाँ पे ये नेक्स्ट हो गया, तो फिर से नेक्स्ट हो गया, ये प्रीवियस आ गया। तो मैं अभी दूसरा फ़ोन से मेरा फ़ोन को एक मैसेज करता हूँ व्हाट्सएप में, तो हम देखेंगे यहाँ पे उसका नोटिफिकेशन कैसे आता है। जैसे यहाँ पे मैसेज आ गया तो यहाँ पे टैप करते हैं तो यहाँ पे भी मैसेज जो है ये शो कर रहा है। तो यहाँ से भी आप इसको डिसमिस कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं एक कॉल करता हूँ दूसरा फ़ोन से, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं डिस्प्ले में यहाँ पे शो कर रहा है। तो यहाँ पे वाइब्रेशन भी हो रहा है विथ यहाँ पे नंबर या नाम शो कर रहा है। तो यहाँ से भी आप कॉल को कैंसिल कर सकते हैं। जैसे आप देख सकते हैं मैं यहाँ से कैंसिल कर दिया तो भी फ़ोन से यहाँ पे कैंसिल हो गया। और इसको चार्ज करना भी काफ़ी आसान है। जैसे कि यहाँ पे जो उसका चार्जिंग केबल दिया गया है ये भी लगभग आधा मीटर के आसपास है। तो यहाँ पे आपको सिंपल इसको ये बैक साइड में लगा देना है, तो ये मैग्नेटिक अटैच हो जाता है। उसके बाद आप कोई भी यूएसबी पोर्ट में या आपका फ़ोन का चार्जर में इसको लगा सकते हैं। तो चार्जिंग में लगाने के टाइम में यहाँ पे डिस्प्ले कुछ ऐसे आता है, जैसे यहाँ पे ऊपर टाइम शो कर रहा है, यहाँ पे डेट शो कर रहा है और यहाँ पे कितना परसेंट चार्ज हुआ है वो यहाँ पे शो करता है। तो जैसे ही आप चार्जर निकाल देंगे तो यहाँ पे आपका वॉच का फेस जो है शो करता है। अगर आप आउटडोर में रहते हैं तो भी इसका विजिबिलिटी काफ़ी अच्छा है। जैसे कि अगर ये डीम हो जाता है तो थोड़ा सा विजिबिलिटी में दिक्कत आता है, बट ये फुल ब्राइटनेस में आप देख सकते हैं यहाँ पे आराम से आपको टाइम कितना है वो पता चल जाता है। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो यहाँ पे हम कुछ वर्कआउट चेक करते हैं। जैसे वॉकिंग में यहाँ पे सेट किया तो यहाँ पे स्टार्ट, तो यहाँ पे अगर आप स्टेप मूव करते हैं तो यहाँ पे स्टेप भी ये काउंट कर रहा है। उसके साथ साथ यहाँ पे देख सकते हैं हार्ट बीट भी ये कंटिन्यूस मेजर कर रहा है और ऊपर टाइमर चल रहा है। तो जब भी आप वॉकिंग वगैरह करेंगे तो यहाँ से आप इसको सेट कर सकते हैं और आपका डिटेल्स वगैरह यहाँ पे शो कर देता है। तो डे टाइम में भी ये वॉच काफ़ी इफेक्टिव है, आप आराम से इसको यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पे अगर इसका फेस भी हम चेंज करते हैं डे टाइम में तो भी यहाँ पे आप देख सकते हैं सभी फेस आपको यहाँ पे आराम से दिख जाता है। अगर आप डायरेक्ट सनलाइट के ऊपर भी है तो भी यहाँ पे आपको दिख जाता है। तो अभी हम ये स्मार्ट वॉच का फाइनल कंक्लूजन के बारे में बात करते हैं। जैसे कि इसमें काफ़ी सारे एडवांस फीचर्स भी दिया गया है जो कि काफ़ी लेटेस्ट भी है, और ये वॉच अगर आप पहनते हैं तो काफ़ी कंफर्टेबल भी आपको लगता है। उसके साथ साथ इसमें जो जीपीएस दिया गया है बिल्ट इन वो भी काफ़ी एक्यूरेसी है। और यहाँ पे ये जो वॉच है इसका लुक वाइज भी काफ़ी स्टाइलिश है। ये कुछ हद तक आपको एप्पल वॉच जैसा लगता है, बट हम यहाँ पे इसको एप्पल वॉच के साथ कंपेयर नहीं कर सकते क्योंकि इसका प्राइस रेंज के हिसाब से ये काफ़ी अच्छा है। तो यहाँ पे मुझे उसका एक दो पॉइंट अच्छा नहीं लगा, जो कि इसका डिस्प्ले। तो इसका डिस्प्ले थोड़ा कर्व दिया जाता तो और अच्छा लगता, जैसे कि इसका डिस्प्ले स्क्वायर में दिया गया है बट थोड़ा कर्व होता तो लुक वाइज भी ये काफ़ी अच्छा दिखता। बट ये प्राइस रेंज में अगर आप देखते हैं तो ये वॉच काफ़ी अच्छा है। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। अभी आप हमको इंस्टाग्राम एंड ट्विटर में फॉलो कर सकते हैं और हमारा फेसबुक का पेज जो है उसको लाइक भी कर सकते हैं। अगर अभी तक आपने हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कर लीजिए, क्योंकि इस टाइप का वीडियो मैं रोज लेके आता हूँ। तब तक हमारा चैनल देखते रहिए sahootechnoguide. आपका दिन शुभ हो।